व्याकरण पढ़ेंगे व्याकरण में पढ़ेंगे अलंकार व्याकरण में पढ़ेंगे अलंकार, अलंकार की परिभासा अलंकार कित्ते प्रकार का होता है और उसकी परिभासा जिन गुर्ण धर्मदारा काव्य की सोभा बढ़ाई जाती है उसे हम अलंकार कहते हैं जिन गुर्ण धर्मदारा काव्य की सोभा बढ़ाई जाती है जैसे बहुत अच्छी सुन्दर कविता होती है उसे हम अलंकार कहते हैं अलंकार के प्रेद, कावे में कभी-कभी अलग अलग प्रकार के प्रयोग से सोंदरिन ब्रदी होती है, हो जाती है, फे उसमें चबदकार होता है, जैसे हैं अलंकार के दो बेद होते हैं, सब्दलंकार और अर्दलंकार, अब हम देखेंगे, कि आगे, सब्दलंकार में उसकी परिवासा. जब काव भी हमें सब्धों में काव इस हुने रद्धी की जाती है, क्या की जाती है? रद्धी की जाती है. तब उसे शब्द रंगार कहते हैं. हैना? सब्ध की विशेश कारण से सोंदर उद्भन में होता है और विशेष परियारची रखने से काब सौंदर समापतो जाता है अगर उसमें जाता है परियारचिये ने उसके विर्दार्थी रखने परियारचिये ने एक से सब्द रखना कनक कनक ते सो गुदी मार्दक तालिका एक कनक का अर्थ होता है क्या होता है एक कनक का सोना क्या है सोना और एक होता है । कनतह अठा, अठा है। है न, गय हुआ का आठा चापड़ेंगे की नतह सपरतेरी माधला टाः यहाँ के स्थान पर उसका पड़या घया बढ़की जाओ धुआ ये आठा होता है न, गय हुंका? उसका आरध हमताया रिर्ज्छ है न, देने पर कावशोंदर समागत हो जाता है अगर हम के उंगा कर्यायवाची जबते हैं कनक-कनक ते सोग होनी ये कहा हुदू, इन कम्तियों में बताया है सब ये, सब दरम कावशा आपका अब हम पढ़ेंगे आगे की कनक तो आपका बच्चों, हमने अभी क्या पड़ा कि काप की सोंदर की ब्रदी होती है तो कनक करते सो भुनूई इसमें हमने अभी अपने उसके अर्थ पड़े की परियावाची सब्द के अर्थ पड़े की उसका समदर ना समाथ होता हो ना ही बढ़ता है अपर इसदर कनक सब्दकार दो बताया कैसे एक कनक की स्थान पर उसको परियावाची गया हुए जत्यूरा बता दिया है और इससे क्या हो रहा है कवीटा कावे पाट का सोंदर नस्त हो जाता और अगा कनक करने की सब्सक्रों। एक बार से अधिक बार रुखिये उसे तब फिर वहाँ पर क्या आ जाता है? अनुबरास अलंगार आ जाता है तासब्द की अगर व्रदी इसमें उदारण के से पढ़ेंगे हो के इसमें कित्ते बार आ गई है? ये तासब्द की व्रदी क्या दा होई? तरिमी तरुबर और स्तर्ड ये सब्दों की व्रदी होई आपे तो यहाँ पर क्या होगे आवर्स्ती एक से अधिक बार हो गई इसे क्या कहींगे हम? अनुप्रास अलंकार है ना? क्या बोलेंगे अनुप्रास अलंकार? अब धारण सम्झेंगे हम की क्या है? रगुपति रागव राजा राम पतित पावन सीता राम इसमें भी किसकी हुई? रदी रासब्द की रदी हुई है न? रगुपति रागव रादा राम पतित पावन सीता राम राम रावर्न की रदी आपरती हुई पावार आयकार चारू चंद की चंचल किरने, चारू, यहां पे आये लिए सब चंचल, है ना, चारू चंद की चंद, यह दारण की दारा हम इनको समझ सकते हैं, मुदित मही पती, मंदिरे आये, मां की ब्रत बढ़न की आपती बढ़ने, है ना, मैया मोरी मैंने ही मांखन खायो, यहां भी मा कालिंदी कूल कलिंदी का वर्ण की अवरती बार बार आई है इसे जा मुलें कि हम अनप्रास अलंकार अब है यमक अलंकार यमक अलंकार में जब कोई वर्ण या सब्द एक से अधिक बार आए और अलग-अलग हो जाए उसे हम यमक अलंकार कहते हैं जैसे तीन वेर खाती थी वे तीन वेर खाती है यहां क्या हुआ उधारण का तीन वेर खाती थी यहां बदल गया यहां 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 बदल गया क्या हुआ यहां पे बदल गया तीन वेर खाती थी जग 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 इसी का फिर से बता दिया कि कनक-कनक जे सोग निमादकता दिकार या खाए बोराय नहीं वा खाए बोराय यहां कनक कर जे सोना और गतूरा यह क्या हुआ यमक अलंगार निदी यहांपर इसका उधारण आता है काली घटा का गमट घटा यहां बदल के काली घटा का गमट घटा यहां एक घटा का तो काली घटा हैं और दूसरी घटा का कम होना गमट घटा यानि कम होना कम होना इसका और काली घटा का घटा हैं बहुत सारी घटा हैं काली घटाएं, बहुत सावी, बहुत घटाएं पिर है, है कभी बेनी देनी वयाल चुराई दीनी देनी बेन, एक बेनी का आज़ा है कभी का नाम दूसरे का है बालों की चोटी बालों में लगाई जाती है ना बालों हैं बेनी चुर्पी लगाई जाती न है यसी उसे बेनी होते न फिर रती रती सोभा सब रती सरीर के यहां रतीकार्द है एक है तनिक असास सारी और रतीकार्द है काम देव एक का है तनिक तनिक का सारी रती का अrd कामडेव की पत्नी को बोला यहां क्या है यमक अलंकार यमक अलंकार यहां के क्या हुआ अर्था अलग-अलग हो गए कोई भी सब्द का एक वाट से अधिक आए हैं और उनकार अलग हो ह потреб केते हैं श्लेश अलंकार श्ले सलंकार का अर्थ चिपका हुआ अर्थाथ एक शब्द के अनेक अर्थ चिपके होते जब कावे में कोई शब्द एक बार आये किते बार आये? एक बार और एक से अधिक अर्थ प्रकट हो जाए उसके उसे श्ले सलंकार जैसे रैमन पानी राख ये बिन पानी सब तून, पानी गए नो गरे मोती मानुस चून, रहिमन पानी राकिये बिन पानी सब तून, पानी गए ये बार बारा है इसके चिपका हुआ है, पानी गए नो गरे मोती मानुस चून, यहां दूसरी पगती में पानी सब एक बार आया, और परंतु उसके आर अलग अलग प्रसम में, जैसे पानी का होता है, एक है मोती, मानुस, मानुस को पानी की जरूरत जादा पड़ती है, हम मानुस का ने, हमें पानी की जरूरत अधिक से अधिक होती है, पिर चून, यह चून यहने आटा होता है, तर पे चून का अर्थ क्या होता है, आटा है, च चमक, फेर एक और अर्द बताया है, एक जल, यहाँ जल, पानी का प्रमुख है जल, पर इसके आठ सब जगह है अनव होगर, मोती की चमक, है न, मनुस्य की जल, चुब आठे में बिना जल के आठा मढता नहीं, सब ही रोटी बनती है, तो हमें इन सब चीजों की दरूरत पढ अर्टी है, अब है और जुधारन दिये गएगी बच्चों, मधुबन की चाती को देखो सुरू की इतनी कितनी कलिया, यहाँ कलियों का अर्थ है, फूल खिलने से पूर्व की अवस्ता, और योगरनाने से पहली की अवस्ता, फिर बताया है, चरन, धरत, चिंता, करत, चित अर्थ है, जैसे की कभी इने संदर्व में कहा है संदर्व सब, व्याभी चारी के संदर्व में संदर्व में संदर्व में संदर्व सोना, वहाँ हमने क्या पढ़ रखता, अनुप्रास अलंकार के और यहां के अलंकार में कनक का अर्थ सोना, इधर इन्होंने इसका अर्थ बदल दिया वाट सकते हैं व्यावी चारी के संदर्वने सुन्वरूपरंग और चोर के संदर्वने में इसका आर्ज है क्या है सोना है ना फिर मगन को देख पट देथ बार बार है यहां बस संद दोनों के अद्म वस्त्र और दर्वाजा मगन को देख फिर मेरी भाव बादा हरो रादा नागरिया सोई जातन की जाई पर यहां में हरित दुए बोड़ यहां हरित सब्द के आता है हर्षित होना या प्रसन होना क्या है प्रसन होना हरित शब्द का अप्रसन होना हरे रंग से भी है, दूसरा क्या कर सकते हैं? हरित्याने हरा, हरित्याने हरा भी होता है, हरा अब यह अर्थ लंकार, अर्थ में, अर्थ लंकार में चमटकार उत्पन करने वाले लंकार है अर्थ लंकार के कित्ते वहित बता रहते हैं? पांच, उत्मा लंकार, रूपो के लंकार, उत्प्रिक्ष लंकार आती, श्योक्ति और मांगी करन उत्मा लंकार में क्या होता किशी व्यक्ति वस्तु की तुलना की जाती है और प्रसिद वस्तु की व्यक्ति से ही तुलना एक व्यक्ति की प्रस्विक्ति दूसरे व्यक्ति से की जाती है उसे उक्मा अलंकार बोलते है पीपर पास सरिस मन दोला यहां मन के डोलने की दुलना पीपल के पत्ते से की गई है यहां क्या है यह उक्मा अलंकार उक्मा की गई ना पीपल के पत्ते से की गई है मन की दोलना पिर उक्मा अलंकार के चार वेद होते जैसे उक्मे उक्मान और यहां पर उक्मान का क्या बता है समान दन उक्मे उक्मे दोनों इखटे हो जाते हैं एक समान हो जाते हैं उपर यह उदारण में डोलना समान धर्म है, क्या बताया? डोलना समान धर्म है, डोलने की दुलने की दुलना, पीपल के पत्य से इसको क्या गहाँ गया के? उधारण में डोलना समान धर्म है मन डोलता है ना मारा बारबाब उसे ही डोलना डोलता है फिर अन्य उधारण है के दुसारां इनको पढ़ सकते जैसे बताया उपमे मुख क्या बताया मुख? उपमान दिया है कि मयंग मुख मयंग सां मंजू मनोबा तो यहां पे उपमे हो गया मुख, मयंग हो गया उपमान साधारण सब्ध धार्मन हो गया क्या? मन्जू मनोबा वाचक सब्ध हो गया सम दूसरा है हाय पूल सी कोमन बच्ची हुई रापकी धेरी तीत उपमे में क्या हो गया? बच्ची उपमान पूल साधारण, ओमर, वाचक, सीशव ऐसे ही सारे धारण के अर्शार हमें को समझ सकते हैं अलंकार को रूपक अलंकार क्या पढ़ा था हमें अभी पहले? सबसे पहले उपमा अलंकार पर अभी ये रूपक अलंकार जब रूप गुण की अतधी समानता के अरूपमे पर उपमान का भेद रहे तारूप होता है वहाँ पर रूपक अलंकार कहलाता है जैसे यहां अरी के चर्णों में उपमे में कमल की समान बता है उपमान का अरूप है क्या? कमल और चर्णो को बताया है उपमे फिर मुनी पद कमल बंदी दो उबराता मुनी के चर्णो पर कमल उपमान का आरोप बताया भजमन चर्ण कमल अभिनासी इश्वर के चर्णो को उपमे बताया है पर यहां कमल या कमल का उपमान को आरोप शक्त बता दिया ऐसे ही उधार्डों से हम आगे इसको उक्मा उक्मान और साधारण सब्दिया संसद्यों को पढ़ सकते हैं अमबर कनगट में दूबो तारा गट उचान आगरी अमबर क्या आया यहां उक्मे और उक्मान का तथा तारा उक्मे यहां भी इनका उत्प्रेक्षा लंकार हिमकणों से पूर्ण मानों हो गए पंकजन या उत्तरा के जल्से में उत्तरा के नें बहर रहे तो भारे नायानि यहाँ पे आसु उकमे में हिमकणों से परिपूर्ण कमाल उत्मान की संभाना प्रकट की गई है परिपूर्ण कमाल आता है उत्प्रेक्षा लंकार है या फिर उत्प्रेक्षा लंकार पहचान मनहु मानो जानो जनहु जियों जनू आधी वाचत संभा प्रयोग हुआ है अन्य उत्प्रेक्षा लिए जैसे भाय धाम काम सब्त्यागी मनहु उर्ण किने भी तुटन लागी यहां राम के रूप सोंदर उत्मे में अधिति उत्मान की संभाना बताया गया है यहां मेंद्गो की आवाज हुख्मे में ब्रह्मा चारी समधा बारा बेद पढ़ने की संभा प्रगड की गई है ना जैसे देखी रूप लोचर ललचा में हरसे जलू निच जिदी पहचा में यहां राम के रूप सोंदर उत्मे में निभिया उत्मान की तंभाना प्रकड की गई है फिर ऐसे ही उधार्ण प्रताय गए है कि यह आप अपनी कॉपी में लिखे हमाए और उधार्णों से ही हमें सब समझ में आएगा कि हमनी क्या पड़ गए है चम-चमा चंचल नयन विच गूंबट पर जीन माना इसुर सरिताव मल जलू उचरत जुग निया गूं उपमान की संभाना प्रकट कर रहे है यहां क्या बताई है हमने भी आपको अतिश्योक्ति अलंगार इसमें क्या हो जाता है जहनों किसी व्यक्ति वस्तु आधी को गुर्द रूप और नर्याधी का वड़ने बढ़ा चड़ा कर किया जाता है जैसे किसी की बढ़ाई करना ह जाधा बहुत तारी बढ़ पतानी तो उसको हम एक की चार लगाना कह सकते हैं उसको एक दिन राम पतन में उड़ाई देव लोक में पहुंची जाई यहां बढ़ाई हुई ना एक यहां राम दोरह पतन उड़ाने का बढ़ना तुपीश है पर पतन का उर्थे उर्थे पताया है क्या एहां पे बढ़ा चढा कर बताना ती श्योप्ति आमे बढ़ा चढा में कर बाते करना ठीक देख लो साकेत नगरी है यही सर्ण से मिलने जगन में जा रही यहां साकेत नगरी कितलना सर्ण की समर्दिते करने का अतिश योगती वर्णन है हनुमान की पूछ में लगाना पाल या सिंक्री लंका जल गए गए निसाचन वाव अनुमान की पूछ में आग लगाने से पूछ सोने की लंका का जल कर राख होने का अतिश योगती का वर्णन किया गया है न कोई में बात को बढ़ा चापना चड़ा कर पताना मान भी करना नगरा जब जड़ पतारत दारत रकृती के अंगे नदी परवत पेड़ लता है ज़र में हवा पक्षी आधी पत्रों पत्रियां कारुप लगाए जाता है वहां पर क्या होता है मान भी करना नंकार होता है हरसा आया जाताल लगाया पानी परात भरके यहां में मान के आने का ताला आप द्वारत को शोकर पानी लाने का कारे करते दिखाया है जैसे नोदारन आपको दीए ही के मैं मचे भीक्तर्नाई पूर्ती यह याओं की तर्णाई पूर्ती यहां मानभी क्रियां का आरोप है फिर बताया जोवन नहाती मतर पेली अनियों दे आक लडाती शक्यों से आता लड़ाने का माननु आरोप बताया है इसलाइच में सक्कियों के साथ आरोप लगाने का बताएगा कि मटर बेली हैं मटर घस्ती कर रही सक्कियों के साथ और आँख लडाते हैं मादुखियाओं का आरोप बताएगा लोने लोने में जने चने क्या बने बने जलाते हैं होले होले होली गागा अपता पुंदरी पर ताल बजाते हैं यहाँ चने का होली गाने सच धजकर फितराने और ताल बजाने मादुखियाओं का रोप किया गया, बोले बोले आने, बोले बोले आने, धीरे धीरे, धीरे, यहां, ए बसुंदरा का बताया ने कि सुपह उठते ही महर, सूरज चैस की रोजनी से, लाल हो जाती पढ़िया, और बभी बटोर लेती अपने को सूरज को, अपने में बटोर के संसूबाय कर देती है, यह आपको साथ,